हेलो एवरीवन, सिर्फ एक चावल के पानी के साथ ही आप अपने बालों को जल्दी से लंबा, घना, शाइनियर बना सकते हो। अगर आप भी फास्ट hair growth की इच्छा रखते हो, चाहते हो कि एक या दो बार में ही आपका hairfall control हो जाए, ब्रेकेज की प्रॉब्लम रहती है उसे ठीक करे, बालों के अंदर बहुत अच्छी शाइन लेकर आए, साथ में बालों के अंदर बहुत अच्छी थिकनेस लाना चाहते हो, तो चावल के पानी को आपने किस तरह से बनाना है और यूज़ करना है, क्या करना है। सबसे पहले यहाँ पे मैंने तीन स्पून चावल के लिए है और उसके बाद मैंने इसके अंदर पानी ऐड कर दिया है और इसको मैं तीन घंटे के लिए छोड़ दूँगी। और तीन घंटे के बाद अब आप देख सकते हो यहाँ पे मैं अब किस तरह से इस पानी को बनाऊँगी। इसे अच्छे से पहले मिक्स कर लेना है। उसके बाद जो भी आपके घर में जार है उसके अंदर आपने इस पानी को डाल देना है। सिर्फ आपने पानी ही डालना है और जो बचे हुए चावल है उसको आप अपनी स्किन के लिए भी यूज़ कर सकते हो, फेस मास्क बना सकते हो, नहीं तो इसे आप सनलाइट में रख के इसे ड्राई करके मिक्सी ग्राइंड में से ग्राइंड करके एक स्क्रबिंग के लिए पाउडर बना के रख सकते हो। और उसके बाद हमने इसको किस तरह से पानी को बनाना है, आपने क्या करना है, कहीं भी आपने डार्क प्लेस पे इसे रख देना है चौबीस घंटे के लिए। अच्छे से आपने इसे कवर कर लेना है और उसके बाद आपने इसे चौबीस घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। और उसके बाद आपने यूज़ कैसे करना है इसको, चौबीस घंटे हो गए हैं और उसके बाद आपने क्या करना है, इस पानी का यूज़ करना है। इसकी जो गुणता होती है वो डबल हो जाती है जब आप इस तरह से इसे फर्मेंटेड कर देते हो। अब इसका खट्टापन ज़्यादा हो गया है, इसके अंदर आयरन विटामिन की मात्रा ज़्यादा बढ़ गई है। इससे क्या बेनिफिट मिलेगा, इससे आपका हेयर फॉल भी कंट्रोल हो जाएगा, फास्ट hair growth होगी। अगर आपको डैंड्रफ की प्रॉब्लम रहती है डैंड्रफ को ठीक कर देगा, बालों के अंदर बहुत ही अच्छी शाइन लेके ये आएगा। उसके बाद आपने इसके अंदर डाल देना है विटामिन ई के दो कैप्सूल ऐड कर देने हैं। Vitamin E fast hair growth करता है, हेयर फॉल को कंट्रोल करने में हेल्प करता है, बालों के अंदर बहुत अच्छी थिकनेस लेके आता है। अब आपने क्या करना है, इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और आप इसे चार से पाँच दिन के लिए बना के फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हो। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा और ना ही किसी तरह की कोई स्मेल आएगी। किसी भी बॉटल के अंदर इसे डाल लीजिए, उसके बाद जो बचा है उसको आप फ्रिज में स्टोर करके रख लीजिए। और अब आपने यूज़ कैसे करना है इसे देख लीजिए। आपने क्या करना है, पूरी स्कैल्प पे इसे लगा लेना है और आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है कि आपने इसे दिन में तीन बार यूज़ करना है। हेयर वॉश करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और ना ही किसी तरह की स्मेल आपके बालों में आएगी। बहुत ही अच्छे रिजल्ट आपको इसके साथ मिलेंगे। आपकी रूट्स को ये बिल्कुल स्ट्रॉन्ग बना देगा। इसके साथ आपके बाल हेल्दी होंगे, फास्ट hair growth होगी, बहुत ही अच्छी एक थिकनेस बालों के अंदर आएगी, शाइन आएगी। तीन बार आपने दिन में इसे यूज़ करना है। आपको ऐसे लगेगा जैसे आपने कुछ भी नहीं लगाया है। एज अ टोनर आपने इसे अप्लाई करना है अपने बालों पे। बहुत ही अच्छे रिजल्ट आपको इस rice water के साथ मिलेंगे। पहले आपने स्कैल्प पे लगाना है, फिर पूरी लेंथ पे आपने इसे लगा लेना है। उसके बाद मसाज करनी है चार से पाँच मिनट।
अच्छे से मसाज करनी है जिससे ब्लड सर्कुलेशन बहुत अच्छे से होगा। जब आप rice water का यूज़ कर रहे हो उस टाइम आपको हेयर ऑयलिंग करने की ज़रूरत नहीं है। इसी से ही आपका hairfall control हो जाएगा, इसी से ही आपकी डैंड्रफ ठीक हो जाएगी, फास्ट hair growth होगी, बालों के अंदर बहुत अच्छी थिकनेस आ जाएगी और साथ में एक बहुत ही अच्छी शाइन इसके साथ आएगी। और इसको सभी यूज़ कर सकते हैं, छोटे बच्चे से लेके बड़े सभी इसको यूज़ कर सकते हैं, लेडीज़ जेंट्स सब इसको यूज़ कर सकते हैं, किसी तरह का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। बहुत ही अच्छे रिज़ल्ट आपको इस rice water के साथ मिलेंगे। और बस आपने क्या करना है, दिन में तीन बार जब आपने इसे लगा लिया तो नेक्स्ट डे आपने इसे शैम्पू के साथ वॉश करना है और किसी तरह की कोई स्मेल नहीं आएगी आपके बालों में। और उसके बाद आपने इसे फ्रिज में रख देना है, जो आपका बच जाएगा उसके बाद आपने इसे फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हो। और वीक में थ्री टाइम आपने इस rice water का यूज़ करना है और इसी तरह की शाइन आपके बालों में भी देखने को मिलेगी, इसी तरह के रिज़ल्ट आपको इसके साथ मिलेंगे। किसी भी एक्स्ट्रा प्रोडक्ट की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप rice water का ही यूज़ करते हो तो इसी के साथ ही आप अपने बालों की ग्रोथ को बढ़ा सकते हो, हेयर फॉल को कंट्रोल कर सकते हो, डैंड्रफ को ठीक कर सकते हो। I hope आज की वीडियो थोड़ी सी भी हेल्प लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करना जिससे औरों को भी इसका बेनिफिट मिल सके।